Kirodi Lal Meena जो राजस्थान में आए दिन लगातार खुलासे कर रहे हैं, चाहे आरपीएससी पेपर लीक का मामला हो या कि जो है मेडिकल के छात्रों का मामला हो, वो लगातार युवाओं की आवाज़ उठा रहे हैं। और जनसभा जब भी वो करते हैं तो उसमें वो ज़रूर बोलते हैं कि अगर आपको कोई दिक्कत हो, चाहे आपको प्रशासन की तरफ से कोई परेशानी आ रही हो, आप मुझे ज़रूर बताइए। ये दिखाता है कि वो मंत्री पद छोड़ने के बाद भी लगातार एक्टिव दिख रहे हैं। उन्होंने बीते दिनों ही एक भाषण दिया था जिसमें उन्होंने भजन लाल शर्मा, Diya Kumari, Rajendra Rathore और भाजपा के तमाम नेताओं की आलोचना की थी। क्या है पूरी खबर बताऊंगा आपको विस्तार से। नमस्कार, मेरा नाम ऋषभ है और आप देख रहे हैं samvad, भारत का भारत के लिए। Kirodi Lal Meena और सचिन पायलट की राजनीति पे बात करते हैं। यहाँ चिराग और आफ्ताब का इस्तेमाल किया इस भाषण में Kirodi Lal Meena और सचिन पायलट के बढ़ते राजनीतिक कद को दर्शाने के लिए किया गया है। ये दोनों नेता अब राजनीति के अहम चेहरों में से एक बनते जा रहे हैं, खासकर तब जब भ्रष्टाचार और घोटालों से जुड़े मुद्दे उभरते हैं। फर्जी डॉक्टर का घोटाला भी हुआ जिसको जिसका Kirodi Lal Meena ने खुलासा किया था। Kirodi Lal Meena ने एक बड़े रैकेट का खुलासा किया जिसमें फर्जी डॉक्टर बनाए जा रहे हैं। इस घोटाले के खुलासे से राजस्थान सरकार, खासकर भजन लाल शर्मा की सरकार की छवि धूमिल हो रही है। ये सरकार पहले से पेपर लीक और अन्य भ्रष्टाचारों से जुड़ रही है और अब इस घोटाले से उनकी स्थिति और भी कमजोर होती जा रही है। यह भी बताया गया कि अशोक गहलोत की पिछली सरकार में इससे बड़े फर्जीवाड़े हुए थे। कांग्रेस पार्टी जो है खुद कई घोटालों में फंसी रही, इसलिए वर्तमान सरकार इन मुद्दों पर खुलकर बात नहीं कर पा रही, क्योंकि खुद उनकी पार्टी के समय भी भ्रष्टाचार चरम पर था। तीन हजार से अधिक असली डॉक्टरों का संघर्ष चल रहा है। असली योग्य डॉक्टर जो सरकारी नौकरी के लिए रजिस्ट्रेशन कराने के लिए भटक रहे हैं, उन्हें इस भ्रष्टाचार की वजह से मुश्किलों का जो है सामना करना पड़ रहा है। वहीं दूसरी ओर बारहवीं पास जो है लोग पैसे देकर फर्जी डॉक्टर बन जा रहे हैं, जिससे स्वास्थ्य सेवाओं पर गंभीर असर पड़ पड़ रहा है। Kirodi Lal Meena की राजनीति और भी मजबूत होती जा रही है, क्योंकि जब वो जो है आ, मंत्री थे उसके बाद उन्होंने मंत्री पद से इस्तीफा दिया, पर अपना काम करना उन्होंने नहीं छोड़ा। Kirodi Lal Meena ने अपनी मेहनत और रिसर्च के बलबूते इस बड़े घोटाले का पर्दाफाश किया। उन्होंने कई महत्वपूर्ण सबूत भी इकट्ठा किए जिसे मुख्यमंत्री तक पहुंचाया गया है। ये उनके राजनीतिक कद को मजबूत करता है और उन्हें एक निडर और भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने वाले नेता के रूप में स्थापित करता है। कुल मिलाकर इस पूरे मुद्दे से राजस्थान की राजनीति में भ्रष्टाचार और गहराई कुछ नेताओं द्वारा उसे उजागर करने के प्रयासों को समझा जा सकता है। पर अब देखने वाली बात है कि इसका आने वाले उपचुनाव में क्या असर पड़ता है, पर इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइए और देखते रहिए samvad, भारत का भारत के लिए।
क्या आप भी मेरी तरह न्यूज एंकर या रिपोर्टर बनना चाहते हैं?
या फिर आपका सपना है बड़े न्यूज चैनल्स में काम करने का?
या फिर आप बनना चाहते हैं वीडियो जर्नलिस्ट या डायरेक्टर?
तो आज ही एडमिशन लीजिए Mishika institute of media studies यानी कि एम आई एम एस में,
जहां आपको मिलेगा मौका डिजिटल न्यूज चैनल में काम करते हुए सीखने का भी, साथ ही साथ बड़े बड़े चैनल्स में काम करने वाले एडिटर्स और एंकर्स के साथ सीखने का मौका।
ज्यादा जानकारी के लिए आज ही विजिट कीजिए Mishi media solutions dot com slash M I M S पर।
तो आज ही मिशिका इंस्टीट्यूट का हिस्सा बनिए और अपने सारे सपने पूरे कीजिए।